अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे। अल्लाह के फ़ज़ल करम से मैं भी ठीक हूँ। आज हम मज़ेदार सी रेसिपी बनाएंगे। बाज़ार जैसे हम घर पे ही नरम मुलायम रेशे वाला shami Kabab बनाएंगे। बहुत ही आसानी से ये बन सकते हैं, इतनी कोई मुश्किल नहीं, क्योंकि हम बाज़ार के जो shami Kabab होते हैं उनका टेस्ट ही कमाल का होता है। तो क्यों ना हो घर पे ही हम बना के उसको उसका इंजॉय करें। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले ली थी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले पढ़ लेते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर एक पाव लिया था चिकन बोनलेस में हमने चिकन इसमें शामिल कर लिया था। आधा किलो मैंने ली थी दाल, जिसको मैंने आधा घंटे पर भिगो दिया हुआ था, वो हम इसमें शामिल करेंगे पानी निकाल के। और एक प्याज लिया था जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया था। चंद लहसुन के जवे लिए ले लिए थे मैंने और एक चम्मच मैंने अदरक का पेस्ट शामिल किया था। उसके बाद मैंने दो आलू ले लिए थे जिसको मैंने मोटा मोटा काट लिया था, वो हम इसमें शामिल कर देंगे। हस्ब ज़रूरत हम आपने इसमें नमक शामिल करेंगे। एक चम्मच हम इसमें सुरख लाल मिर्च का पाउडर शामिल कर लेंगे और हाफ़ टेबल स्पून हम इसमें शामिल कर लेंगे हल्दी। वन टी टीस्पून हम इसमें ज़ीरा पाउडर शामिल कर लेंगे और वन टीस्पून हम इसमें गरम मसाले का पाउडर शामिल करेंगे और वन टेबल स्पून हम इसमें शामिल कर लेंगे धनिया पाउडर। ये सारी चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स करके इसको फ्लेम पे पकने के लिए रख देना है। सॉरी, ये भी बताना तो मैं भूल ही गई कि इसमें दो लीटर आपने पानी शामिल करना है। तो इसको बीस से पच्चीस मिनट के लिए हाई फ्लेम पे आप इसको पकाना है। अंदर से आपको इसमें चेक भी करना है, जब इसका पानी इस तरह से कम होने लगेगा तो आपने ये घर में, हर घर में ये मौजूद होता है। पंजाबी में तो हम इसको घोटना कहते हैं, उर्दू का तो मुझे पता नहीं इसको क्या कहते हैं, लेकिन पंजाबी में हम इसको घोटना कहते हैं। ये हर घर में मौजूद होगा। इससे आपने इसको अच्छी तरह से प्रेस कर लेना है ताकि सारा चिकन अच्छी तरह से प्रेस हो जाए। दाल जितने भी मसाले डालें, आलू प्याज जो हर चीज़ वो अच्छी तरह से आपने प्रेस कर लेनी है। थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन इस इसके प्रेस करने से जो जो चिकन के जो रेशे होंगे वो मज़ीद पतले होंगे और बहुत ही मज़े के मतलब के कबाब बन के तैयार होते हैं। थोड़ा सा टाइम तो लगता है, लेकिन जब आप लगे ना कि पानी थोड़ा सा कम हो गया तभी आपने इस तरह से इसको प्रेस करना शुरू कर देना है। तो बहुत ही आसान सी रेसिपी, आपने इस रेसिपी को लाजमी ट्राई करना। और जो मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम है, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, बेल को प्रेस करना मत भूलिए। और जितना हो सके अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ मेरी इस रेसिपी को लाजमी शेयर कीजिए, क्योंकि आप लोग अगर मेरी रेसिपी को देखते हैं, अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको शेयर भी किया करें, क्योंकि हो सकता है मेरी इस रेसिपी दूसरे लोगों तक जाए जिनके पास ऐसी रेसिपी नहीं है, जो लोग बाज़ार से ही खाते हैं, उनको समझ नहीं कि को आप कैसे बने होते हैं, तो शायद उनको मेरी इस रेसिपी से कोई हेल्प हो जाए। तो ये बहुत ही मज़ेदार से, बहुत ही आसानी से घर में बन सक बन जाते हैं, कोई इतना टाइम नहीं लगता। कुछ लोग होता है कि ये shami Kabab बनाने तो मुश्किल लगता है, लेकिन बिल्कुल भी मुश्किल नहीं, बहुत ही आसान से ये बाज़ार जैसे हम शामी shami Kabab जो है घर पे बना सकते हैं, क्योंकि बाज़ार के जो shami Kabab का टेस्ट होता है वो घर में आप लोग बनाते हो बिल्कुल भी टेस्टी हो। लेकिन सेम इस रेसिपी को फॉलो करके अगर आप बनाएंगे तो सेम आपकी जो ना कबाब की रेसिपी सेम इस तरह की बनेगी और टेस्ट भी आपको बाज़ार जैसा होगा। तो यहाँ पे जब सारा पानी ड्राई हो चुका था उसको मैंने निकाल लिया था सेपरेट दूसरे बर्तन में, उसको ठंडा भी कर लिया था। तो यहाँ पे मैंने एक टे वन टेबल स्पून उसमें शामिल कर लिया था काली मिर्च का पाउडर और हरी मिर्चें मेरे पास मौजूद नहीं थी तो मेरे पास ये रेड मिर्चें थी। अगर आपके पास हरी मिर्चें तो आप वो भी डाल लीजिएगा, ज़रूरी नहीं कि ये रेड वाली आपके पास मिर्चें हैं तो आपने वही डालनी है। वैसे मैं तीन चार अदद मैंने वो डाल ली थी, अगर आपके पास हरी है तो आप वही डाल लीजिएगा। तो थोड़ा सा हमने इसमें हरा धनिया डाला था उन सारी चीज़ों को डाल के आपने अच्छी तरह से प्रेस करके सारा मिक्स कर दें ताकि मिर्च जो जितनी हमने डाली है वो सारी इस तरह से मिक्स हो जाए। तो यह जब ठंडा हो जाएगा तो ये मसाला बहुत ज़्यादा मतलब कि खुश्क हो जाता है, बहुत ज़्यादा नरम हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने हाथों को ऑयल लगा लिया था ताकि अब हम बना लेंगे अपने Kabab. Kabab के लिए आप थोड़ा सा हाथों में मसाला ले लीजिएगा, तो उसको आपने इस तरह से गोल करना है और प्रेस करके इसको पतला सा आपने बना लेना है। थोड़ी सी बड़ी जैसे Kabab की थोड़ी सी टिक्की बड़ी होती है वो इस तरह से आपने इसको बना लेना है बड़ा सा इस तरह से। उसकी मोटाई भी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, बस नॉर्मल इसकी मोटाई होनी चाहिए। तो वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से आपने बनाना, इतनी सी इसकी मोटाई होनी चाहिए। इस तरह से मैं एक और बना के आपको चेक कर देती हूँ। रेसिपी बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है आसान है तो उसको लाजमी बनाइएगा। बना के Ramadan में आप उसको बना के स्टोर कर सकते हैं। टेन से फिफ्टीन डेज़ के लिए आप उसको बना के Ramadan में रख लीजिए, क्योंकि अक्सर सहरी में दिल करता है कि Kabab वगैरह हों तो उसको फटाफट से फ्राई करके हम उसका सहरी में उसका मज़ा लें। तो ये बना के आप इसको फ्रीज़ कर सकते हैं इस तरह से। तो चलिए अब अब इसको हम इसको कर लेते हैं, फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे थ्री टेबल स्पून मैंने लिया था कुकिंग ऑयल, इसको हल्का सा गर्म होने देंगे हम पैन में, ज़्यादा ऑयल नहीं लेना आपने। तो यहाँ पे मैंने एक अंडे को फेंट लिया था। तो यहाँ पे हम अंडे को सारा सारा उसकी कोटिंग करेंगे साइडों से और इस तरह से हम इसको फ्राई करेंगे। बहुत ही मज़ेदार से हमारे Kabab बनेंगे। कोई आपको ब्रेड क्रम की लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई कुछ सिर्फ आपने टोटली सिर्फ आपने अंडे के साथ इसको फ्राई करना। देखिए कितना ज़बरदस्त इसका कलर आया है। एक से दो मिनट आपने इसको एक साइड पे पकाना है और एक से दो मिनट ही आपने इसको एक साइड पे, और फ्लेम आपका नीचे नॉर्मल होना चाहिए, ज़्यादा तेज़ आपने नीचे फ्लेम बिल्कुल भी नहीं रखना कि ज़्यादा तेज़ होगा तो एकदम से ये ज़्यादा मतलब कि कलर इनका आ जाएगा, गोल्डन ब्राउन ज़्यादा हो जाएगा तो वो फिर उसका मज़ा नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त हमारे ये shami Kabab बन के तैयार हो चुके हैं। इसको मैंने डिश आउट भी कर दिया था। बहुत ही मज़ेदार से हैं ये, आपने इसको लाजमी ट्राई करना है और ट्राई करके मुझे भी फीडबैक लाजमी देना है कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो ये देख सकते हैं, इसकी मैं आपको नज़दीक से भी लुक दिखाती हूँ, कितने ही ज़बरदस्त देख सकते हैं लग रहे हैं हमें ये Kabab. तो आपने इस shami Kabab की रेसिपी को लाजमी ट्राई करना है, ट्राई करके मुझे भी बताना है और जितना शेयर भी करना है। अपनी दुआ में लाजमी याद रखिएगा। हम फिर मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।